Hi friends, how are you all? I hope you all are fine. तो आज की रेसिपी है जालीदार स्पंजी चॉकलेट केक, जो कि मम्मा नहीं मैं बनाने जा रही हूँ। तो चलिए रेसिपी को शुरू करें। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बॉल। बाउल में डाल लेंगे हम यहाँ पे हाफ कप रिफाइन ऑयल। आपको यहाँ पे याद रखिएगा रिफाइन ऑयल का ही यूज़ करना है। उसके बाद मैंने यहाँ लिया है हाफ कप योगर्ट, Curd यानी दही। दही जो है फ्रेश होनी चाहिए और खट्टी तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। विस्कर से हमें इसे ऑयल और Curd को अच्छे से विस्क कर लेना है, मिला लेना है। उसके बाद जब ये अच्छे से हो जाए तो अब हमें यहाँ पे लेना है वन Cup Powder sugar. तो मैंने यहाँ पे वन Cup Powder sugar ली है और इसके अंदर डाल दूँगी। अगर आपके पास पाउडर शुगर ना हो फ्रेंड्स तो आप क्या करें, चीनी को मिक्सर ग्राइंडर में पीस के भी फाइन पाउडर बना के भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इसे विस्कर से अच्छे से मिला लेना है। देखिए अच्छे से मिलाएंगे तो ये कुछ इस कंसिस्टेंसी की हो जाएगी। देखिए इस कंसिस्टेंसी की एकदम स्मूथ हो जाएगी। तो चलिए अभी हम अपने cake टिन को देखते हैं। cake टिन जो है अभी हम आप किसी भी शेप साइज़ का ले सकते हैं। मैंने इसमें cake टिन को ऑयल से ग्रीस कर लिया है इसके किनारे में, इसके सरफेस में। फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मम्मा के चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। प्लीज़ मम्मा के चैनल को सपोर्ट कीजिए। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे ये cake टिन में मैं यहाँ पे डाल दूँगी बटर पेपर। मैंने अपने cake टिन के साइज़ का बटर पेपर काट लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप इसमें मैदा भी थोड़ा सा डस्ट कर सकते हैं। मैंने बटर पेपर अच्छे से दबा दिया था। उसके बाद मैं यहाँ पे अच्छे से ऑयल से इसे ऊपर से ग्रीस कर लूँगी। उसके बाद चलिए ड्राई Ingredients की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पे लगा दी है एक छन्नी। उसके बाद मैं यहाँ पे मैदा का यूज़ कर रही हूँ, तो मैं दो Cup Maida यूज़ करूँगी। तो ये गया मेरा पहला कप, ये गया मेरा दूसरा कप। आप चाहें तो ये cake सिर्फ मैदा से भी बना सकते हैं, मैदा आटा मिक्स करके भी बना सकते हैं, या फिर सिर्फ आटे से भी बना सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। अब हमें इसे अच्छे से स्पून के हेल्प से इसको सीव कर लेना है, छान लेना है। देखिए जब थोड़ा सा मैदा सीव हो जाए तो मैंने यहाँ पे लिया है half cup milk powder. Milk powder अगर आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं, ये ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ सकते हैं। बस ये थोड़ा सा टेस्ट इन्हांस करता है। तो मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाल दिया है। चॉकलेट केक है तो कोका पाउडर भी नहीं भूलेंगे। दो चम्मच मैं यहाँ पे डाल देती हूँ कोकोआ पाउडर। देखिए ये मेरा दूसरा चम्मच है, कोकोआ पाउडर भी डाल दिया है। तो अब ड्राई Ingredients को बाद में देखेंगे, पहले तो कढ़ाई को प्री हीट करते हैं जो कि मम्मा करेगी, मेरे से तो होने से रहा। तो देखिए मैंने अभी अपने ड्राई Ingredients को इधर ही रख दिया है, मैं इसे बाद में सीव करूँगी। तो चलते हैं अभी गैस की तरफ। तो मम्मा ने यहाँ कर लिया है गैस को ऑन।
गैस के ऊपर चढ़ा दी है कढ़ाई। देखिए, आपको जिस भी कढ़ाई में बनाना है आप उस कढ़ाई में इसे चढ़ा सकते हैं, वो कढ़ाई चढ़ा सकते हैं। इसमें डाल दिया मम्मा ने एक स्टैंड और उसकी लगा दी है लिड। देखिए, अब इसे हमें 10 मिनट प्री हीट होने के लिए छोड़ देना है, वो भी लो फ्लेम पे। देखिए, 10 मिनट्स में प्री प्री हीट हो जाएगा। तब तक हम अपने ड्राई Ingredients को देख लेते हैं। अब अगला ड्राई इंग्रेडिएंट है हमारा Baking powder. तो मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच Baking powder लिया है, जिसे मैंने स्पून की हेल्प से लेवल अप कर लिया था। यहाँ पे गया एक छोटा चम्मच Baking powder. उसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी आधा छोटी चम्मच Baking soda. Baking soda और Baking powder का आपको ध्यान रखना है। देखिए, उसके बाद मैं यहाँ पे इसे फिर से सारे को स्पून के हेल्प से सीव कर लूँगी, छान लूँगी। देखिए, इसे अच्छे से चला देना है। इससे क्या होगा कि हमें अपना फाइन पाउडर मिल जाएगा और बाहर जो गुठलियाँ होंगी वो बाहर ही रह जाएँगी। देखिए, ये गुठलियाँ रह गई हैं और हमें अंदर फाइन पाउडर मिल गया है। तो हम अभी इसे हटा लेते हैं छन्नी को। देखिए, अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। अच्छे से मिक्स करना है तब तक ये थोड़ी टाइट कंसिस्टेंसी की ना हो जाए, इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है। देखिए, मिक्स करने के बाद ये कैसी सी टाइट कंसिस्टेंसी हो गई है, आप देख सकते हैं। उसके बाद ही हमें आगे का प्रोसेस करना है। तो हमें यहाँ पे ले लेना है 1 Cup Milk. तो मैंने यहाँ पे 1 कप दूध लिया है और इसको थोड़ा-थोड़ा करके मैं इसके अंदर डालूँगी। एक बार में सारा दूध नहीं डाल देना है, नहीं तो cake ख़राब हो जाएगा। जितनी ज़रूरत हो उतनी ही डालिएगा। और याद रखिएगा, दूध जो है रूम टेम्परेचर का होना चाहिए। देखिए, अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए, जब तक ये कुछ बैटर जैसा ना बन जाए दूध डालते रहना है। 1 कप दूध में से आपका थोड़ा बहुत दूध बच भी सकता है। उसके बाद मैं इसे कट एंड फोल्ड के मेथड से इसे मिक्स कर लूँगी। देखिए, जब ये रिबन लाइक कंसिस्टेंसी हो जाए ना फ्रेंड, तब समझ जाइएगा कि आपका cake का बैटर एकदम परफेक्टली रेडी है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है cake टिन। cake टिन के अंदर डाल देंगे अपना ये बैटर। हमें इसे अच्छे से पोर कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे कर देना है इसे अच्छे से टैप टैप, ताकि ये लेवल अप हो जाए। उसके बाद टैप टैप करने के बाद अगर इसमें कुछ एयर बबल्स रह गए हो ना फ्रेंड्स, तो आप इसे टूथपिक की हेल्प से भी बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए, मेरे भी कुछ एयर बबल रह गए थे तो टूथपिक ली है मैंने और इसके बाद मैंने इसे अच्छे से निकाल दिया है सारे एयर बबल को। उसके बाद जो पैन हमारा प्री हीट होने रखा था वो प्री हीट हो गया है, तो उसमें अभी हमें अपने cake टिन को ध्यान से डाल देना है। देखिए, डाल के हमें इसे अपनी लिड लगा देनी है। और याद रखिएगा फ्रेंड्स, अभी भी हमारा गैस लो रहना चाहिए, मीडियम पे भी नहीं जाना चाहिए, नहीं तो हमारा cake ना जल सकता है। देखिए, लो पे हमने कर दिया है और इसे 45 टू 50 मिनट्स हमें बेक कर देना है। टाइम थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। बीच बीच में ना इसकी लिड निकाल के देख लीजिएगा कि हमारा cake अच्छे से बना कि नहीं।
अब ये पता कैसे चलेगा कि cake अच्छे से बना कि नहीं? तो इसमें डाल देनी है हमें टूथपिक। टूथपिक डाल के हमें पता कर लेना है। अगर टूथपिक जो है क्लीन आई तो cake बन गया है, लेकिन हमारी टूथपिक क्लीन नहीं आई है तो हमारा cake अभी नहीं पका है, थोड़ा और पकेगा 10 से 15 मिनट। देखिए तो मैं इसे अभी 10 टू 15 मिनट्स लिड लगा के छोड़ देती हूँ बेक होने के लिए। देखिए 10 टू 15 मिनट हो चुके हैं और मुझे लग रहा है कि हमारा cake पक चुका होगा। देखिए हमारा cake एकदम परफेक्टली पक चुका है। देखिए तो अब हम कर देंगे अपने गैस को ऑफ और इस cake को ना ठंडा होने रख देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे नाइफ़ के हेल्प से इसे थोड़ा अलग कर लेंगे cake टिन से, साइड से। उसके बाद प्लेट को लेंगे और इसे उल्टा कर देंगे और टैप टैप कर देंगे। उसके बाद देखिए अच्छे से टैप टैप कर दिया है। उसके बाद हमें इसे निकाल लेना है। बटर पेपर को रिमूव कर देना है। देखिए क्या cake बना है फ्रेंड्स, बहुत ही स्पंजी है। देखिए आप इसकी स्पंजीनेस देख ही सकते हैं। देखिए तो चलिए अब मैं इसे आपको स्लाइस में काट के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, वाह फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसमें जाली कितनी आई है और ये कितना स्पंजी है। मैंने यहाँ पे खा लिया है, मैं वेट नहीं करती, मैं बस उठा के खा लेती हूँ। देखिए friends, it's perfect guys, it's very tasty. आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बाय।